दोस्तों स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम यूपी gk के टॉप 50 questions को कवर करने वाले हैं। जो भी विद्यार्थी UP Police Constable exam की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे ऐसे ही एग्जाम से रिलेटेड हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। चलिए तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश का नौचंदी मेला कहाँ पर लगता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Meerut. Meerut जिले में जो है नौचंदी मेला लगता है। चलिए तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय प्रदेश में निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? तो जल्दी से कमेंट करेंगे इसका आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा option number D, Lucknow. Motilal Nehru बाल संग्रहालय जो है लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक लघु उद्योग किस नगर में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Agra. Uttar Pradesh में जो सबसे अधिक लघु उद्योग है वो आगरा जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश वार्षिकी का प्रकाशन प्रदेश के किस नगर से होता है? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाएगा। तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number A, Lucknow. Next है, इत्र पार्क की स्थापना किस जिले में की गई है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number B, Kannauj. Kannauj जिले में जो है इत्र पार्क की स्थापना की गई है। नेक्स्ट है, हथकरघा एवं हस्तशिल्प उद्योग उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में, कौन से जिले क्रमशः अग्रणी हैं? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, भदोही और मऊ। भदोही और मऊ जिले जो हैं हथकरघा एवं हस्तशिल्प उद्योग में अग्रणी हैं। चलिए तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, राज्य के किस शहर में कालीन बुनाई केंद्र स्थापित है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number C, Bhadohi. Bhadohi जिले में जो है कालीन बुनाई केंद्र स्थापित है। नेक्स्ट है, पेंट और वार्निश का उद्योग राज्य के किस जिले में अवस्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा option number D, Kanpur. Kanpur जिले में जो है पेंट और वार्निश उद्योग अवस्थित है। अगला है, हैंडलूम कॉटन वर्क उत्तर प्रदेश के में कौन सा जिला अग्रणी है? यानी हैंडलूम कॉटन वर्क में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला अग्रणी है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number D, Meerut. Meerut जिला जो है हैंडलूम कॉटन वर्क में अग्रणी है।
अगला है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में नल के पाइप का उद्योग बृहद क्षेत्र में फैला हुआ है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number B Prayagraj. Next question है, मान्यवर काशीराम जी ग्रीन गार्डन कहाँ पर स्थित है? ये बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी लखनऊ में। मान्यवर काशीराम जी गार्डन ग्रीन गार्डन जो है लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसको है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए राज्यपाल। राज्यपाल को जो है विधानसभा को भंग करने का अधिकार है उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है, अशोक द्वारा निर्मित भारत का राजचिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number D Sarnath. Next है, गुप्त काल में उत्तर प्रदेश के कौन से नगर व्यवसाय, शिक्षा व कला केंद्र के प्रमुख केंद्र थे? तो इसका सही आंसर होएगा ऑप्शन नंबर डी ये सभी, मथुरा, कौशाम्बी, प्रयाग, ये सभी जो थे व्यवसाय, शिक्षा व कला केंद्र के प्रमुख केंद्र थे। नेक्स्ट है, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? तो इसका सही आंसर होएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ सत्तावन। अठारह सौ सत्तावन में जो है प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ था। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर चीनी मिट्टी के बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number B Khurja. Khurja नगर जो है चीनी मिट्टी के बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, रेशम और जरी के लिए प्रदेश का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D Varanasi. Varanasi जिला जो है रेशम और जरी के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश राज्य का राजकीय चिन्ह क्या है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो उत्तर प्रदेश का जो राजकीय चिन्ह है तो इसका सही आंसर होएगा मछली, ऑप्शन नंबर सी मछली जो है उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लकड़ी के सामान की राज्य के किस जिले में सुप्रसिद्ध नक्काशी की जाती है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number C Varanasi. Next question है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में पीतल की मूर्ति का उद्योग अग्रणी है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी मथुरा में। मथुरा में जो है पीतल की मूर्ति का उद्योग जो है अग्रणी है। नेक्स्ट है, प्रदेश के किस जिले में बर्तन उद्योग विशाल क्षेत्र में फैला हुआ है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, कानपुर देहात। कानपुर देहात में जो है बर्तन उद्योग जो है विशाल क्षेत्र में फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में आंवला उद्योग किस जिले की रीढ़ है, यानी आंवला उद्योग अधिकतर किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Pratapgarh. Pratapgarh में जो है आंवले का उद्योग सबसे ज्यादा किया जाता है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ का कारखाना कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मोदी नगर में। मोदी नगर में जो है कृत्रिम रबड़ का कारखाना स्थित है। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो बहुत ही इजी क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर होएगा option number C, Agra. Next है, बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा का उदय उत्तर प्रदेश में कहां पर हुआ था? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number B, Sarnath. Sarnath में जो है बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा का उदय हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया था? तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा एग्जाम की दृष्टि से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1937 में। सन 1937 में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया था। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ सर्वप्रथम किस नगर से हुआ था? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मेरठ। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो आरंभ है उत्तर प्रदेश में वो मेरठ से हुआ था। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश भारतीय गणतंत्र का एक पूर्ण राज्य किस सन में बना था? तो इसे भी स्टार मार्क करेंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, 26 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी को 1950 को जो है उत्तर प्रदेश जो है भारतीय गणतंत्र का एक पूर्ण राज्य बना था। नेक्स्ट है, फर्रुखाबाद किसके लिए जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, हाथ की छपाई के लिए। फर्रुखाबाद जो है हाथ की छपाई के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान रेशमी साड़ियों के लिए विश्व प्रसिद्ध है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वाराणसी।
नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कहाँ रेल कोच फैक्ट्री का निर्माण किया जा रहा है? तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रायबरेली। रायबरेली में जो है रेल कोच फैक्ट्री का निर्माण किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र कहाँ स्थित है? तो स्टार मार्क कर लीजिए इस क्वेश्चन को, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा ये। तो इसका सही आंसर हो जाएगा Lucknow, option number D. Computer aided designing परियोजना जो का केंद्र जो है लखनऊ में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में एल्यूमिनियम उद्योग का विकास किस जिले में हुआ है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number B, Mirzapur. Next है, उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड कब हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 9 अगस्त 1925। 9 अगस्त 1925 में काकोरी षड्यंत्र कांड हुआ था। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में चंदावर का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? ये सारे जितने भी युद्ध हैं ये बहुत, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएंगे एग्जाम के लिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी, ऑप्शन नंबर ए, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में चंदावर का प्रसिद्ध युद्ध हुआ था। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में खानवा का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? ये भी इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ सत्ताईस, ऑप्शन नंबर सी, सन पंद्रह सौ सत्ताईस में उत्तर प्रदेश में खानवा का प्रसिद्ध युद्ध हुआ था। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया था? Very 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 important question. तो इसका सही आंसर होएगा पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में बाबर ने आगरा नगर पर अधिकार किया था। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था उद्योग क्षेत्र का कितना योगदान है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो सही आंसर होएगा पच्चीस percent, option number C. Next है, उत्तर प्रदेश में चीनी के मिट्टी के बर्तन किस शहर का एक प्रसिद्ध प्रमाण है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका प्रयागराज एवं खुर्जा। प्रयागराज एवं खुर्जा में जो है चीनी मिट्टी के बर्तन सर्वाधिक बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले में बच्चों के खिलौने का सुप्रसिद्ध सामान निर्मित होता है?
तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number B Meerut. Next question, Uttar Pradesh के कौन से जिले चमड़ा उद्योग में अग्रणी है? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा ये। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कानपुर और Agra, option number C. Kanpur और आगरा जो है चमड़ा उद्योग में अग्रणी जिले हैं। नेक्स्ट है, राज्य का कौन सा जिला कपड़ा उद्योग के लिए जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Kanpur. Kanpur जिला जो है कपड़ा उद्योग के लिए जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सामूगढ़ का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा कहां पर स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा option number A Fatehpur Sikri. Next है, उत्तर प्रदेश में चौखंडी स्तूप कहाँ स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कौशाम्बी में। कौशाम्बी में जो है चौखंडी स्तूप स्थित है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में अयोध्या में स्थित शिलालेख किस काल का है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी शुंग काल। और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में मुगलकालीन लाल किला कहां पर स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी आगरा। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।